Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Salonfact में गाइस आपका स्वागत है। गाइस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Schwarzkopf color theory. Guys video start करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon. ऐसी कलर की थ्योरी मैं बहुत सी लेकर आता हूँ गाइस। अगर आप बेल आइकॉन को प्रेस करते हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप पर जल्दी पहुँचेगा। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे Schwarzkopf color के बारे में। Schwarzkopf color कौन से होते हैं? तो गाइस Schwarzkopf एक कलर का ब्रांड है, बहुत सारे कलर आते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ जो लोरियल में आते हैं, वेला में आते हैं, Schwarzkopf में आते हैं, स्टिक्स में आते हैं, सब कलर के ब्रांड है। तो आज हम बात करेंगे Schwarzkopf की। तो पहले हम गाइस बात करेंगे, आपको सभी को पता है हमारे जो प्राइमरी कलर होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। रेड, ब्लू, येलो। गाइस बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि लोरियल की उनको तो आती है थ्योरी, लेकिन Schwarzkopf की नहीं आती। वेला की जिसको नहीं पता, मैंने उसके ऊपर वीडियो बना रखी है गाइस, आप जाके देख सकते हैं। और सेकेंडरी, सेकेंडरी कलर कौन कौन से होते हैं गाइस हमारे? ग्रीन, ऑरेंज और वॉयलेट। ये हो गए हमारे सेकेंडरी कलर। आप प्राइमरी कलर जब आपस में मिलते हैं तब हमारे सेकेंडरी कलर बनते हैं। वो कैसे? अगर रेड कलर को मैं येलो से मिक्स करता हूँ, ठीक है गाइस, अगर रेड कलर को मैं येलो में मिक्स करता हूँ तो कौन सा कलर बनेगा हमारा? ऑरेंज, जो कि हमारा ये है सेकेंडरी कलर। हमें सेकेंडरी कलर मिल गया, ठीक है। सेकेंडरी कलर हमारा ग्रीन भी है, तो हमारा ग्रीन कलर किस तरीके से बना गाइस? ग्रीन कलर गाइस हमारा बना ब्लू कलर और येलो मिक्स करके बनेगा। ब्लू प्लस ये बनेगा हमारा ग्रीन कलर। अब वॉयलेट कलर कैसे बनेगा गाइस हमारा? जब रेड कलर और ब्लू कलर आपस में मिक्स करेंगे, red colour plus blue colour आपस में मिक्स करेंगे तो हमारा कलर बनेगा वॉयलेट। ये देखिए हमें सेकेंडरी कलर तीनों मिल गए, ग्रीन, ऑरेंज, वॉयलेट। जब प्राइमरी कलर आपस में मिक्स होते हैं तब हमें मिलते हैं सेकेंडरी कलर, ठीक है गाइस। अब बात करते हैं गाइस हम अब बात करते हैं गाइस Schwarzkopf के बेस कलर और फैशन सेट की। तो गाइस मैंने वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो तो पहले से लिख रखे हैं। ये हमारे Schwarzkopf color की थ्योरी में सबसे मेन चीज़ है, जिसे हम बोलते हैं बेस कलर। आप भी इसको लिख सकते हैं, जैसे कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बेस कलर जैसे कि आपको लोरियल में बताया ना कि एक दो तीन चार, पहला ब्लैक, पांचवा जो लाइट ब्राउन होता है इसमें भी लाइट ब्राउन ही है, देखिए ठीक है, कुछ मिलते जुलते हैं, सारे सेम है, बस इसमें क्या डिफरेंट है, जो लोरियल सीधा एक बेस नंबर पे एक दो तीन लिखता था ना, एक दो तीन, ये लिखते हैं डैश लगाते हैं, one dash zero black, three dash zero dark brown, four dash zero medium brown, पाँच डैश जीरो लाइट ब्राउन, ऐसे डैश लगते जाएंगे। और जैसे कि लोरियल में पॉइंट आता था, जैसे कि उनके five point three, seven point three या फिर point one, point two, point three, ये सारी फैशन सेट थी। सेट नंबर सेट से पहले पॉइंट लगाते थे, तब हमें पता चलता था कि ये फैशन सेट है। Schwarzkopf की हमें कैसे पता चलेगी कि ये फैशन सेट है, इसके आगे डैश लगा होगा, इसके आगे डैश लगा होगा। जैसे कि डैश वन सिंडरे, यानी कि ये एंटी येलो है, ये वॉयलेट कलर है गाइस। एस डैश टू यानी कि एस कलर, ये एंटी कॉपर है। जो हमारा पॉइंट वन लोरियल में एस है ना, इनका डैश टू एस है। हमारा पॉइंट सेवन क्या है मैट यानी कि ग्रीन, इनका डैश थ्री है मैट ग्रीन। सेम है, बस ऊपर नीचे हो गए हैं और पॉइंट की जगह डैश लगा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि सेवन पॉइंट थ्री था, ठीक है गाइस, लोरियल में, लोरियल में। अब ये क्या करेंगे, इस नंबर को कैसे लिखेंगे, सेवन डैश थ्री। वेला वाले कैसे लिखेंगे, सेवन स्ट्रोक थ्री, ठीक है गाइस। सेम सीरीज है, बस इनके फैशन सेट तीन क्या है, मैट है, लोरियल वालों की गोल्ड है, ठीक है गाइस। आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। और मैं आपको बता दूं, जैसे कि इसके कलर ट्यूब को आप कैसे रीड कर सकते हैं, जैसे कि सिक्स डैश थ्री है, तो मैं आपको रीड पढ़ना सिखा दूं। सबसे पहले जो हमारा जो पहले वाली संख्या होती है वो होती है हमारी बेस, सेकंड वाली होती है हमारी फैशन शेड। तो पहले छः नंबर पे हम बेस पे देखिए क्या है हमारा, डार्क ब्राउन, ठीक है गाइस। तो हम लिख लेंगे डार्क ब्लॉन्ड। और डैश थ्री क्या है हमारा, मैट, ठीक है गाइस। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, मैट। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे, पहले हम फैशन शेड पढ़ेंगे, ठीक है गाइस, समझ आ रहा होगा आपको। मैट, डार्क, ब्लॉन्ड, इस कलर ट्यूब को हम ऐसे पढ़ेंगे। अब जैसे कि सेवन डैश थ्री वन है, तो इसको हम जब हम ये कलर करेंगे गाइस, तब हमें किसकी रिफ्लेक्ट आएगी, मिडल वाले की, यानी कि मैट की रिफ्लेक्ट आएगी, ठीक है गाइस। ये तो हमारा बेस कलर हो गया, ये दोनों फैशन शेड है, primary and secondary, primary reflection, secondary reflection. हमेशा जो रिफ्लेक्शन आएगी वो आएगी हमारी सेक सॉरी गाइस प्राइमरी की, तो हमेशा बीच वाले की रिफ्लेक्शन हमें मिलेगी। तो गाइस ये हमारी थी Schwarzkopf की color theory. बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि इस थ्योरी में क्या कुछ अलग है, क्या कुछ नया है। गाइस आप देखते हो कि सभी सेम है, बेस कलर उनमें भी है, बेस कलर लोरियल में भी, वेला में भी है, फैशन शेड इसमें भी है, फैशन शेड उन दोनों में भी है। बस क्या है, उन वो पॉइंट लगाते थे, ये डैश लगा रहे हैं, वेला स्ट्रोक लगाता है। वो पॉइंट लगा रहे थे, वेला स्ट्रोक लगाता है, ये डैश लगा रहे हैं, बस इतना ही फ़र्क है। पॉइंट वन उनका एस होता था, इनका सेंटर है, वेला का भी एस होता है, ठीक है गाइस। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर गाइस आपको किसी भी तरह की कंफ्यूजन होती है तो गाइस मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.